Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Mumbai Indians versus Lucknow Super Giants IPL match जो ये खेला जाएगा ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस होने वाले हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं वेन्यू की। सो ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में ये मैच खेला जाएगा। अभी का जो मैच हुआ है के के आर सनराइजर्स का, वो भी मैच वहीं पर ही हुआ था। सो कल भी यहाँ पर सेम वेन्यू पर ये मैच होने वाला है। अभी तक टोटल 17 जो मैचेस हुए हैं उसमें से चेजिंग टीम ने जो है 9 मैच जीते हैं और बैटिंग फर्स्ट करते हुए 8 बार टीम जीती है। और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग्स का स्कोर रहता है वो 164 का रहता है। लेकिन इस सीजन क्या हुआ है वो देख लेते हैं। सो यहां पर अभी तक 6 मैच हुए हैं इस सीजन में और हर मैच आप देखोगे हाई स्कोरिंग रहा है। मतलब पहला मैच जो मुंबई का था 177 बने हैं, फिर यहां पर चेन्नई ने 210, पंजाब ने 180, यहां पर गुजरात ने चेस कर लिया था 190 बनाए थे उन्होंने, दिल्ली ने 215 और यहां पर आज भी हमें 175 रन केकेआर की तरफ से देखने को मिले थे। तो सारे मैचेस जो है हाई स्कोरिंग मैच हुए हैं और ये आफ्टरनून गेम है और स्पिनर्स जो है वो गेम में आ सकते हैं इस मैच में क्योंकि ड्यू फैक्टर नहीं होगा और धूप के कारण जो है स्पिनर्स को मदद मिल सकती है और यहां पर जो है एक अच्छा कॉन्टेस्ट हमें देखने को मिल सकता है। सो टीम जो पह, पहले बैटिंग करती है मुझे लगता है 180 रन तक हमें देखने को मिलने चाहिए इस आ, इस मैच में। बात करते हैं Mumbai Indians की। सो यहां पर चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि टीम पांचों मैच हारी है। आ, समझ के बाहर यह है कि टीम जो है आ, कभी जैसे लगातार हार भी रही है फिर भी दो फॉरेन प्लेयर्स के साथ जा रही है, कभी तीन के साथ। आ, बेंच आ, बेंच स्ट्रेंथ है टीम के पास, राइली मेरेडिथ हैं, फेबियन एलन है, इवन संजय यादव हैं, मौका नहीं मिल रहा है। सो देखते हैं इस बार किसको मिलता है। सो यहाँ पर कंसिडरिंग की आफ्टरनून मैच है सो फेबियन एलन को टीम खिला सकती है। अगर वो खिलाती हैं तो वो जयदेव उनादकट की जगह टीम में आ सकते हैं या फिर इवन राइली मेरेडिथ को मौका मिल सकता है इन प्लेस ऑफ बाजिल थम्पी या जयदेव उनादकट। सो ये एक चेंज है जो हो सकता है इस मैच में। बात करते हैं Lucknow Super Giants की। सो यहां पर कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, लगातार टीम जो है वो अच्छा कर रही है। Ballebaazi एक नया फीचर लाया है स्पोर्ट एक्स, जिसमें आप अपना ओपिनियन हाँ या ना में जवाब देकर रियल कैश विन कर सकते हैं। सो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कर लेना। फॉर्चून रेफर कोड है Ballebaazi का, सो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर लेना। बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की। सो यहाँ पर कुछ मैचअप्स जो हैं जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इस मैच में, वो उसकी बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर चमीरा ने रोहित शर्मा को छह बार आउट किया हुआ है, सो इस चीज का ध्यान रखना है। सो ये काफी अच्छा एक मैचअप है। सो चमीरा को छह बार आउट कर चुके हैं। यहाँ पर आ, दुष्मंता चमीरा। रवि बिश्नोई ने सूर्य कुमार यादव को दो बार आउट किया हुआ है सिर्फ नौ बॉलों के अंदर। और यहाँ पर गौतम ने भी, जिनका यूज पावर प्ले में हो सकता है अगेंस्ट ईशान किशन, उन्होंने भी बारह बॉलों के अंदर एक बार ईशान किशन को आउट किया हुआ है। और जसप्रीत बुमराह ने मार्कस स्टोइनिस को चार बार आउट किया हुआ है चालीस बॉलों के अंदर। सो ये कुछ इंटरेस्टिंग मैचअप हैं जो इस मैच में हो सकते हैं। आ, बात करते हैं टीम्स की। सो यहाँ पर मुंबई पांच में से पांच मैच हारी है। के यहाँ पर रोहित शर्मा ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे ईशान किशन के साथ। रोहित शर्मा फॉर्म में अच्छी लगे हैं, लेकिन स्टार्ट मिला है लेकिन कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं अभी तक। लेकिन ये मैच एक अच्छा मैच हो, हो सकता है इनके लिए। अगर यहाँ पर ये चमीरा के ऑप्शन टैकल कर जाए तो एक अच्छी इनिंग्स खेल सकते हैं। So small league and grand league में एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाते हैं रोहित शर्मा। ईशान किशन की बात करें तो ईशान किशन जो है पहले दो मैच में का, काफी अच्छे खेले, लेकिन उसके बाद जो है आ, इतने रन नहीं बनाए हैं, लेकिन फिर भी एक अच्छी चॉइस इस मैच में बन सकती है क्योंकि आफ्टरनून गेम है और जो टीम पहले बैटिंग करती है सो उन्हें मुझे लगता है एडवांटेज मिल सकता है और ईशान किशन रन कर सकते हैं इस मैच में। सो एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस स्मॉल लीग में बन जाती है। डेवाल्ड ब्रूस जो है लगातार वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं और काफी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर सकते हैं। सो एक आपके लिए डिसेंट पिक बन जाती है। सूर्य कुमार जब से वापस आए हैं लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, सो इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं टीम के लिए। लेकिन यहाँ पर आफ्टरनून गेम में रवि बिश्नोई जो है इनको तंग कर सकते हैं, इस चीज का भी ध्यान रखना है। और सेकंड डाउन है, कभी कभी थर्ड डाउन पर भी शिफ्ट हो जाते हैं क्योंकि तिलक वर्मा को भी जो है left and right hand combination के बनाने के चक्कर में उनसे पहले प्रमोशन मिल जाता है। तिलक वर्मा है स्टार्टिंग में जो भी मैच खेले हैं काफी अच्छे टच में नजर आ रहे हैं, मतलब कि ओपनर से ज्यादा जो है ना इनका मिडिल ऑर्डर काफी अच्छा कर रहा है, बट स्टिल जो है क्योंकि बॉलिंग इतनी स्ट्रांग नहीं है जिस वजह से मैचेस जो है विन नहीं हो पा रहे हैं। तो तिलक वर्मा भी एक अच्छी चॉइस आपके लिए बन जाती है क्योंकि खेल अच्छा रहे हैं। सो आप यहां पर ब्रूइस, यादव और तिलक वर्मा तीनों में से एक या मैक्सिमम दो प्लेयर लेकर चल सकते हैं। कैरन पोलार्ड की बात करें सो पोलार्ड ये आ, देखो पोलार्ड जो है ग्रैंड लीग की बहुत बढ़िया चॉइस बनता जा रहा है कैप्टन वाइस कैप्टन की ग्रैंड लीग के लिए। इवन स्मॉल लीग में इस मैच में काफी अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। अब आप देखो कि आज के मैच में जैसे मार्करम थे, कोई ले नहीं रहा था, ठीक है, तो यहां पर मार्करम जो है उनको ज्यादा कोई ट्राई नहीं कर रहा था, हमने लिया, वन साइडेड विन करा गया। सो पोलार्ड भी जो है अब लगातार क्योंकि अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रही है, अच्छा कर सकते हैं अगर टीम पहले बैटिंग करती है। और ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, as a captain vice captain भी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। जयदेव उनादकट खेलते हैं और सपोज यहाँ पर फेबियन एलन को नहीं खिलाया जाता तो जयदेव उनादकट बुरी पिक नहीं होंगे क्योंकि यहाँ पर सातवें नंबर पर खेल रहे हैं, मतलब कि बैटिंग स्ट्रेंथ ज्यादा नहीं है मुंबई की। सो यहाँ पर उनादकट को बैटिंग से अच्छा मौका मिल रहा है और उनादकट ठीक ठाक बैटिंग कर भी लेते हैं। सो एक ऑलराउंडर ही मानकर चलना उनादकट को, अगर फेबियन एलन नहीं खेलते हैं तो एक डिसेंट पिक आपके लिए बन सकती है। फेबियन एलन खेलते हैं सो एट क्रेडिट में आपके लिए एक अच्छा जो है जो है ऑलराउंडर आपको मिल जाता है, जो काफी अच्छा आपके लिए कर सकता है। मुरुगन अश्विन की बात करें, मुरुगन अश्विन इस मैच में एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। आफ्टरनून गेम है, स्पिनर्स को मदद मिलती है, सो ये तंग कर सकते हैं यहाँ पर लखनऊ की टीम को। जसप्रीत बुमराह की बात करें, बुमराह टीम के लिए इंपॉर्टेंट है। बैटिंग फर्स्ट अगर मुंबई की आती है सो उस केस में एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। बेजल थम्पी की बात करें सो इंटरेस्टिंगली लास्ट मैच में टाइमल मिल्स जो लगातार इन टीम के डेथ बॉलर हैं, उन्हें डेथ में ना बॉलिंग कराकर बेजल थम्पी को कराई गई थी और वो डेथ में विकेट ले गए थे। सो इस चीज का ध्यान रखना है। टाइमल मिल्स इस मैच में खेलते हैं सो एक अच्छी पिक आपके लिए रहेगी। डेथ में मोस्टली बॉलिंग करते हैं, लास्ट मैच में फिर नहीं करी बट स्टिल डेथ में आप इन्हीं से ही एक्सपेक्ट करना कि मिल्स जो है वो कर सकते हैं, और अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है तो एक अच्छी चॉइस आपके लिए बन जाएगी। डेथ बॉलिंग की बात करें तो बुमराह है और टाइमल मिल्स या थम्पी में से कोई एक। और इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पर रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्य कुमार, तिलक वर्मा, जसप्रीत बुमराह और टाइमल मिल्स जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। लखनऊ की बात करें तो पांच में से तीन जीती है, दो हारी है। और के एल राहुल जो हैं अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाते हैं। लास्ट मैच में पहली बॉल पे आते ही आउट हो गए थे। ट्रेंट बोल्ट ने गजब की डंडी मारी थी, मतलब मजा आ गया था बॉल देखकर। सो इवन लोकेश राहुल ने भी कहा यार उन्हें भी पता नहीं चला था उस बॉल का। सो काफी अच्छी बॉल वो करी थी। सो इस मैच में ज्यादा खतरा नहीं है अगर देखो, क्योंकि मुंबई के पास इतनी अच्छी बॉलिंग ही नहीं है, आ, तो यहाँ पर दूसरी टीम के ओपनर्स को एक हमेशा एडवांटेज रहेगा रन्स बनाने का। बुमराह है, उनके अगेंस्ट अगर आराम से खेल जाते हैं तो यहाँ पर अच्छी इनिंग खेल सकते हैं। अगर हाँ राइली मेरेडिथ खेलते हैं तो वो यहाँ पर तंग जरूर कर सकते हैं केएल राहुल को। डीकॉक की बात करें, अपनी फॉर्मर टीम के अगेंस्ट खेलने वाले हैं, एक बढ़िया पिक रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन की, स्मॉल लीग में विकेट कीपिंग के भी आपको पॉइंट्स दे रहे हैं। मार्कस स्टोइनिस वन डाउन आने चाहिए, लेकिन लास्ट मैच में देखा था जैसे वो पहली बॉल पे यहाँ पर जैसे विकेट गिरा सो बॉल स्विंग हो रही थी, सो इनको प्रिजर्व करके रखा कि यार पहले स्विंग निपटा दो और ऑलराउंडर भेज दो, गौतम को भेज दिया, होल्डर को भेज दिया, तो जो है मार्कस स्टोइनिस एंड में आए, रन्स बनाए, ठीक है, लेकिन काफी लेट हो चुकी थी, जिसके चलते जो है लखनऊ वाला मैच हार गई। लेकिन मार्कस स्टोइनिस इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक्सपेक्ट करो कि वन से टू डाउन जो है इनकी बैटिंग आनी चाहिए और जरूरत आने पर ये बॉलिंग भी कर सकते हैं। सो एक आपके लिए अच्छी इंपॉर्टेंट पिक बन जाती है, ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। दीपक हुड्डा सेकंड डाउन जो है इनका पोजीशन है, एक अच्छे लगातार अच्छी फॉर्म में भी हैं, जरूरत आने पर ये भी बॉलिंग कर सकते हैं। सामने की टीम में लेफ्टी बैट्समैन भी हैं, सो यहाँ पर ईशान किशन और तिलक वर्मा अगर क्रीज पर ज्यादा देर रहते हैं तो दीपक हुड्डा जो है बॉलिंग भी आपको करके दे सकते हैं, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। आयुष बदोनी ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी पिक है। रीजन है इवन आप इन्हें ना मतलब आप अगर आप उन लोगों में से हैं कि यार मेगा ग्रैंड लीग खेलनी है और आपके लिए चालीस पचास रुपए बहुत ज्यादा मायने नहीं रखते हैं कि बिल्कुल ही हार भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं, सो बदोनी को आप कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। रीजन मैं बताता हूं क्यों, क्योंकि जैसे लास्ट मैच में ना प्रमोशन जो है गौतम को वन डाउन मिल गया। सो किसी भी मैच में ना बदोनी को भी ये चीज ट्राई करी जाती है, करी जा सकती है कि वन डाउन जो है बदोनी से करा दें। इनकी पास टेक्निक काफी अच्छी है खेलने के लिए और वन डाउन पे ना ये अच्छा कर सकते हैं। सो अगर ऐसा किसी भी मैच में होता है, और अभी तक बैटिंग इन्होंने अच्छी करी है, मैचेस भी कुछ जिताए हैं, सो यहाँ पर एक बहुत बढ़िया चॉइस आपके लिए बन सकती है ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की जरूर रहेंगे क्योंकि नीचे बैटिंग कर रहे हैं, पर सो श्योर नहीं है कि प्रमोशन टीम देगी या नहीं। के गौतम की बात करें सो यहाँ पर लेफ्टी बैट्समैन यहाँ पर भी हैं। सो यहाँ पर आ, के गौतम जो है स्टार्टिंग में ईशान किशन को जो है बॉलिंग करते हुए नजर आपको आ सकते हैं और आपने देख ही लिया था लास्ट इनिंग लास्ट मैच में वन डाउन भी प्रमोशन मिल गया था। अच्छे ऑलराउंडर हैं और सिर्फ एट क्रेडिट में मिल रहे हैं, सो बुरी पिक नहीं है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। कृणाल पांड्या बिल्कुल कोई इन्हें ट्राई नहीं कर रहा है, इग्नोर कर रहे हैं और बहुत अच्छी pick, differential pick small league और ग्रैंड लीग दोनों में बन सकते हैं। फॉर्मर टीम के अगेंस्ट खेल रहे हैं और इस सीजन की ipl की कहानी क्या रही है, हर मैच में जो भी मतलब मेजोरिटी ऑफ टाइम जो भी टीम का ना पुराना प्लेयर जो है वो खेला है, जैसे आज राहुल त्रिपाठी थे वो केकेआर के लिए पहले खेलते थे, आज वो केकेआर के अगेंस्ट खेल रहे थे, उन्होंने रन्स करे हैं। सो हमेशा मेजोरिटी टाइम इस उसमें जो है जब कोई प्लेयर है जो अपनी पुरानी टीम के अगेंस्ट खेल रहा है उसने अच्छा करा है, इस चीज का ध्यान रखना है। सो कृणाल पांड्या अच्छा कर सकते हैं। जेसन होल्डर की बात करें, इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं, बैटिंग कर लेते हैं, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। चमीरा की बात करें, बॉलर अच्छे हैं, लेकिन अब क्योंकि टीम के पास डेथ में होल्डर कर रहे हैं, आवेश खान कर रहे हैं, सो ये डेथ में बॉलिंग नहीं करेंगे, स्टार्टिंग में करेंगे और स्टार्ट में यहाँ पर रोहित शर्मा को तंग जरूर कर सकते हैं। सो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई जरूर कर सकते हैं। रवि बिश्नोई इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं क्योंकि आफ्टरनून गेम है और पिछले एक दो मैच थोड़े शांत हैं, इस मैच में विकेट्स निकाल सकते हैं, सो एक इंपॉर्टेंट चॉइस बनती है। आवेश खान टीम जो है अच्छा यूज कर रही है, आवेश खान का डेथ में भी बॉलिंग कर रही है, सो एक विकेट टेकिंग ऑप्शन बन जाता है और अगर टीम पहले बॉलिंग करती है सो आवेश खान जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं पहली पहली इनिंग में बॉलिंग करते हुए। सेकंड इनिंग में चाहो तो आवेश खान को ड्रॉप किया जा सकता है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो आवेश खान है, जेसन होल्डर है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर top three K L Rahul, de Kock, Stoinis, Holder, Bishnoi और यहाँ पर आवेश खान जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। Small league captain vice captain K L Rahul, Ishan Kishan, de Kock और रोहित शर्मा में से कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में यहाँ पर मार्कस स्टोइनिस, रवि बिश्नोई और डीकॉक को आप ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास तीन प्लेयर हैं और तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं। डीकॉक हैं यहाँ पर केएल राहुल और ईशान किशन, मैं तीनों के साथ ही जा रहा हूं, सो तीनों ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं बैटिंग सेक्शन में। सो बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर मैं सूर्य कुमार यादव को लिया है, यहाँ पर मैंने रोहित शर्मा को लिया है। सूर्य कुमार यादव इवन दो रवि बिश्नोई तंग कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। हुड्डा जो है एक अच्छी पिक बन जाते हैं, अच्छा कर रहे हैं लगातार। यहाँ पर तिलक वर्मा है, वो भी एक अच्छी पिक है, क्योंकि अगर मिडिल ऑर्डर जो है वो फ्लॉप होता है, सो तिलक वर्मा के शाइन करने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। सो आप दोनों में से किसी एक को या इवन दोनों को ट्राई कर सकते हो। मैंने यहाँ पर मार्कस स्टोइनिस को अपनी टीम में रखा है, बॉलिंग भी कर रहे हैं नेट्स में, प्लस यहाँ पर अभी जो है नेट्स में बॉलिंग कर रहे हैं। सो ये मैच में भी इनका यूज हो सकता है किसी भी मैच में, और वन डाउन बैटिंग कर सकते हैं, और नहीं भी करते तो यार ये ऐसा खिलाड़ी है, ये हिटर है इनका, ये प्रमोशन इन्हें मतलब लास्ट के पांच ओवर में स्टोइनिस को ही बैटिंग करवाई जाएगी और खेल भी काफी अच्छा रहे थे, सो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे। बदोनी है, ग्रैंड लीग में आप इन्हें जरूर ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग में भी अगर टीम पहले रिस्क लेना चाहते हो सो टीम अगर पहले बैटिंग करती है उस केस में बदोनी को ले सकते हो। यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। सो ऑलराउंडर सेक्शन में काफी अच्छी पिक है हमारे पास, ब्रूइस हैं, अच्छा कर रहे हैं, यहाँ पर जेसन होल्डर हैं, कृणाल पांड्या एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाएंगे। पोलार्ड का सिलेक्शन बिल्कुल नहीं है, ट्राई जरूर कर लेना, मैच विनर खिलाड़ी हैं, जैसे रसल ने आज सब कुछ करा है, पोलार्ड भी किसी भी मैच में ऐसा कर सकते हैं। गौतम एट राइट में एक आपको अच्छी पिक मिल रही है। सो अभी के लिए बॉलिंग सेक्शन में आते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले जो लिया है वो है रवि बिश्नोई को अपनी टीम में रखा है। यहाँ पर मैंने आवेश खान को अपनी टीम में रखा है। अब हमारे पास जो है twenty five point five credit बच रहे हैं। सो मैंने यहाँ पर अभी के लिए टाइमर मिल्स को अपनी टीम में रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे बुमराह को नहीं लिया है क्योंकि यहां पर बुमराह और इवन यहां पर होल्डर दोनों हम नहीं ले पा रहे हैं, किसी एक को लेना होगा या फिर आवेश खान को भी ड्रॉप करके, मतलब आवेश खान, बुमराह और यहां पर जेसन होल्डर, हमने तीन प्लेयर को जो है इनमें से आ, कोई जो है एक को हमें ड्रॉप करके चलना होगा, इस चीज का ध्यान रखना है। सो क्योंकि क्रेडिट का इशू आ रहा है, या फिर आप बैटिंग सेक्शन में स्टोइनिस को ड्रॉप करके जो है क्रेडिट मेंटेन आप कर सकते हैं, उस केस में आप हुड्डा को ले सकते हैं, ये भी एक ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर जो है बुमराह को नहीं ले पा रहा हूं। सो बुमराह फिर अब हमारे पास एट क्रेडिट बच जाते हैं। अगर जिस टीम की पहले बॉलिंग आती है, सो सपोज यहाँ पर मुंबई की आती है, सो हम बुमराह ले लेंगे, अदरवाइज हम आवेश ले लेंगे। अब एट क्रेडिट की पिक बच रहे हैं, सो बेदल थम्पी अच्छे ऑप्शन है बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। यहाँ पर के गौतम है जो ऑलराउंडर का काम करके दे देंगे। फेबियन एलन या संजय यादव खेलते हैं, सो वो भी एक अच्छी ऑप्शन बन जाते हैं। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर के गौतम को अपनी टीम में रखा है। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। इसमें यहाँ पर एक मुंबई का बॉलर हम बुमराह को ऐड करने की कोशिश करेंगे इस टीम में। आ, सो बाकी एक से दो चेंज हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस। सो यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो कैप्टन जो है आ, मैंने जो है यहाँ पर रखा है केएल राहुल को, वाइस कैप्टन रखा है मैंने डीकॉक को। इसी वजह से ज्यादा बॉलर्स भी हमने आ, लिए हैं लखनऊ के। यहाँ पर ऑप्शन जो है रोहित शर्मा और ईशान किशन भी, और इवन होल्डर को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो उससे पहले आपको बल्लेबाजी ऐप की भी टीम दिखा देता हूं। सो, यहाँ पर हाफ क्रेडिट ज़्यादा बच रहा था हमारा, सो उस केस में हमने यहाँ पर गौतम की जगह मुरुगन अश्विन को अपनी टीम में रख लिया है, बाकी टीम जो है सेम रहेगी।
यहाँ पर आप चाहें तो एक बैट्समैन या एक बॉलर के साथ भी टीम बना सकते हो, रिस्ट्रिक्शन नहीं है। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और फॉर्च्यून रेफर कोड है, उसके थ्रू आप डाउनलोड कर लो बल्लेबाजी ऐप। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स मैंने आपके लिए क्रिएट करी हैं। टीम नंबर वन की बात करें, ये टीम अगर पहले यहाँ पर अगर हम चेज कर रहे हैं, मतलब लखनऊ की टीम चेज कर रही है, उस केस में काफी अच्छी टीम बन सकती है। सो ये आउट एंड आउट जो है वो टीम हमने बनाई है लखनऊ के फेवर में, क्योंकि टॉप ऑर्डर बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। यहाँ पर डीकॉक और राहुल में कैपेबिलिटी है कि वो कोई भी टारगेट जो है दोनों मिलकर ही चेज कर सकते हैं। प्लस ब्रेबॉर्न का स्टेडियम ऐसा है, यहाँ पर रन्स बनते हैं, तो उस हिसाब से हमने ये टीम क्रिएट करी है। टीम टू की बात कर लेते हैं। सो टीम टू में जो है हमने काफी हद तक जो है अपोजिट चीज करी है। तो यहाँ पर रोहित शर्मा को कैप्टन रखा है और यहाँ पर ईशान किशन को वाइस कैप्टन, और इस टीम में हमने बदोनी को भी रखा हुआ है, और स्पिनर में यहाँ पर सिर्फ लखनऊ की तरफ से हमने रवि बिश्नोई को रखा हुआ है। सो ये बन जाती है हमारी टीम टू। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स इस मैच में क्रिएट कर सकते हैं और चाहें तो किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन कर सकते हैं, स्पेशली किसी ओपनर को। सो ये रहेगी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिल जाएगी। सो अगर अभी तक नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.